Daily current affairs, question number one, कौन सा शहर भारत में आयोजित पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक का मेजबान है? आंसर उदयपुर। जी ट्वेंटी समूह या ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, इसका उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित करना है। क्वेश्चन नंबर टू, किस देश ने बी ट्वेंटी वन नामक का अपना नवीनतम परमाणु स्टेल्थ बम्बर एयरक्राफ्ट लॉन्च किया? आंसर अमेरिका। अमेरिका वायुसेना ने बी ट्वेंटी वन नामक अपने नवीनतम परमाणु स्टेल्थ बमवर्षक विमान का अनावरण किया है, जो शीत युद्ध में पहले उड़ाए गए विमानों को धीरे धीरे रिप्लेस कर देगा। इस नए बमवर्षक विमान की कीमत लगभग 700 मिलियन अमेरिकी डॉलर हो सकती है और यह परमाणु और पारंपरिक हथियार ले जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस यानी International Day of Person with Disabilities कब मनाया जाता है? आंसर तीन दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस हर साल तीन दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिवस का वार्षिक पालन 1992 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा घोषित किया गया था। एक अरब से अधिक लोग या विश्व की जनसंख्या का लगभग 15 परसेंट किसी न किसी प्रकार की विकलांगता के साथ जी रहे हैं। कुल दिव्यांग लोगों में से 80 परसेंट विकासशील देशों में रहते हैं। ये उन्हीं के लिए तीन दिसंबर को मनाया जाता है। किस संस्था ने के शोधकर्ताओं ने अगली पीढ़ी के इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के निर्माण के लिए ऊर्जा कुशल कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म विकसित किया है? आंसर भारतीय विज्ञान संस्था। Centre of nano science and engineering के शोधकर्ताओं ने एक अत्यधिक ऊर्जा कुशल कंप्यूटिंग प्लेटफॉर्म विकसित किया है जो अगली पीढ़ी के इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के निर्माण में सहायक हो सकता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, किस उच्च न्यायालय ने मंदिरों के अंदर मोबाइल फ़ोन के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? आंसर मद्रास उच्च न्यायालय। मद्रास उच्च न्यायालय ने तमिलनाडु के मंदिरों में मोबाइल फ़ोन पर प्रतिबंध लगा दिया है। न्यायालय के अनुसार मोबाइल फ़ोन के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने का कदम पूजा स्थलों की पवित्रता बनाए रखने में उपयोगी होगा। उच्च न्यायालय ने यह भी कहा है कि लोगों को असुविधा से बचने के लिए मोबाइल मंदिरों में जमा करने के लिए लॉकर स्थापित किए जाने चाहिए और इस आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए सुरक्षा कर्मियों की भी नियुक्ति की जानी चाहिए।